नमस्कार दोस्तों, कार खरीदना सबका सपना होता है, एक बड़ा इन्वेस्टमेंट है कार, ठीक है। एक इन्वेस्टमेंट नहीं कहेंगे, एक शौक पूरा करना, अपने ड्रीम पूरा करना, कार खरीदना होता है। तो एक्चुअल में कार कब खरीदना चाहिए आप लोगों को? November December के महीने में, क्योंकि इस समय काफ़ी ज़्यादा discount आप लोगों को मिलते रहते हैं Festive Season की वजह से, या फिर आप लोगों को नेक्स्ट ईयर में ख़रीदना चाहिए। काफ़ी बड़ा सवाल है, क्योंकि देखिए दोस्तों, अगर आप लोग अपनी कार को फ्यूचर में सेल करते हो, ठीक है, मान लो कि आपको अच्छी वैल्यू चाहिए आपकी कार की, और जब भी आप सेल करने जाओगे तो जो भी बायर होगा, ठीक है, आप एज अ सेलर ट्रीट किए जाओगे और आपकी गाड़ी एक देखी जाएगी कि कितनी पुरानी है, ठीक है। अगर आप 2020 में बाई कर रहे हो और अगर आप लोग 2025 में बेच रहे हो तो आपकी गाड़ी पाँच साल पुरानी मानी जाएगी। अब आपने उसे December में ख़रीदा है या फिर जनवरी में ख़रीदा है, वो आपके 2020 मॉडल और पाँच साल पुरानी मानी जाएगी उसे। वहीं पे अगर वही कार आप लोग जनवरी के मंथ में खरीदते हो, जो December में November में खरीद रहे हो वही जनवरी के मंथ में खरीदते हो, तो 2025 में बेचते हो, 2025 में बेचते हो, तो उसी कार को चार साल पुराना माना जाएगा। तो आइए कुछ इस पहलू को समझते हैं कि आखिर ये कितना बड़ा पॉइंट ऑफ व्यू बनता है गाड़ी खरीदने के लिए और क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखनी चाहिए, December में गाड़ी लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए इस Festive Season में, बहुत सारी चीज़ों के बारे में हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर कीजिएगा। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों ये चैनल है पर्सनल फाइनेंस से रिलेटेड, आपके पैसों का सही यूज़ करना हम बताते हैं और साथ ही आपको इन्वेस्टमेंट में भी हेल्प करते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिएगा। देखिए, जो पहला रीज़न था मैंने आप लोगों को शुरुआत में ही मोटा मोटी बता दिया, अब इसको थोड़ा सा विस्तार में यहाँ पे समझिए। देखिए, अगर आप कार खरीद रहे हो अपने पर्सनल यूज़ के लिए, ठीक है, अगर आप उसे फ्यूचर में सेल नहीं करना चाहते हो, ठीक है, क्योंकि कई लोगों के एक इमोशन जुड़ जाते हैं कार से, ठीक है, तो आप लोग उसको 10 साल 15 साल या फिर आगे अपने पास ही रखने वाले हो उस कार को, तो आप लोगों के लिए बेस्ट समय होता है, क्योंकि इस समय जो कार की प्राइस होती है उसमें आप लोगों को पचास हज़ार से लाख रुपए, कई कार में आप लोगों को दो-दो लाख रुपए तक की छूट मिल जाती है। तो यहाँ पे आप लोगों को बेस्ट डील मिल जाती है November और December के महीने में। वहीं पे दोस्तों अगर आप लोग कार को 2021 में खरीदते हो और आप लोगों का पर्पज़ ये है कि 4-5 साल चला करके हम कोई नई मॉडल की कार लेंगे इसको सेल करके, तो आप लोगों को सबसे पहले तो जो भी आप लोग कार ले रहे हैं उसकी रीसेल वैल्यू चेक करनी पड़ेगी, ठीक है। रीसेल वैल्यू चेक करते हैं, जैसे कि आप लोग ऐसी कार्स को ढूंढिए जिनकी डिमांड मार्केट में ज़्यादा हो। जैसे कि अगर हम सुजुकी की कारों की बात करते हैं तो उसकी ज़्यादातर कारें, चाहे आप लोग स्विफ्ट ले लो, चाहे डिज़ायर ले लो, या फिर कह लो कि आप उसकी ऑल्टो भी ले लो, उसकी भी रीसेल वैल्यू और काफ़ी तेज़ी से वो बिकती हैं, क्योंकि उसकी मार्केट में डिमांड ज़्यादा है, क्योंकि उसमें माइलेज ज़्यादा उन लोगों को मिल जाती है, इसलिए उसकी तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं।
ऐसे ही Hyundai की भी कई कारें हैं, जैसे वरना हो गई, Hyundai की आई टेन हो गई, और इस तरह की जो भी कारें हैं। अभी तो जो नई कारें लॉन्च हुई हैं लाइक आप लोगों की Hyundai i ten Nios, ये भी काफ़ी अच्छी कार है, तो इसकी भी रीसेल वैल्यू आप लोगों को फ्यूचर में काफ़ी अच्छी मिल जाएगी। अब जो नई आई ट्वेंटी आ रही है उसकी भी रीसेल वैल्यू काफ़ी अच्छी मिल जाएगी, क्योंकि जो भी लोग देखते हैं वो देखते हैं माइलेज और उस कार में फीचर्स क्या मिल जाते हैं। अभी इससे पहले वाली आई ट्वेंटी आप लोग पुरानी वाली लेते तो उसमें माइलेज का बड़ा इशू था, तो इस हिसाब से आई ट्वेंटी की रीसेल वैल्यू उतनी नहीं मिलती है, ठीक है, उसे कोई खरीदना नहीं चाहता है। तो ये कुछ कारें हैं जो कि आप लोगों को आइडिया मैं दे रहा हूं कि इनकी रीसेल वैल्यू अच्छी मिलती है। तो एज अ रीसेल वैल्यू के पर्पज से आप देख रहे हो, और जो भी नई कारें लॉन्च हो रही हैं, इस बात को भी आप ध्यान रखना, जो भी नई कारें लॉन्च हो रही हैं उनमें आप लोगों को छूट ना अभी मिलने वाला है ना अगले साल मिलने वाला है। तो आप लोगों को मेरा सजेशन रहेगा कि अगर आप लोग थोड़ा और वेट कर सकते हो, एक दो महीने का और वेट करना चाहते हो, जो भी नई कारें लॉन्च हो रही है, जैसे कि आई ट्वेंटी लॉन्च हो रही है, Hyundai की आई टेन नियोस है, तो इसमें आप लोगों को बहुत ज़्यादा discount नहीं मिलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को तीस से चालीस हज़ार रुपये का discount मिल जाएगा। अब यहाँ पे आप लोग दोस्तों ये वैल्यू लगा लीजिए कि 30 से चालीस हज़ार का जो discount आप लोगों को मिल रहा है उससे आप लोगों की रीसेल वैल्यू कितनी इफेक्ट करेगी। क्योंकि देखिए अगर आप लोग अभी लेते हो November December के महीने में Festive Season में, तो जो भी बात आती है वो रीसेल वैल्यू की याद आती है कि आपकी कार कौन से मॉडल की है, कितनी पुरानी है। इसी पर्पज से आप लोग इन दो सालों के बीच कंफ्यूज रहते हो। तो मेरा मानना यह है दोस्तों कि जो भी नई कारें लॉन्च हो रही हैं उनको आप लोग 2021 में खरीदो, क्योंकि बहुत ज़्यादा फर्क आप लोगों को छूट में देखने को नहीं मिलता है। अब जो नेक्स्ट चीज़ आती है आप लोगों को ध्यान रखना है कि जब भी आप लोग कार खरीदो, ठीक है, तो अब कई बार क्या होता है कि हम 2021 में भी खरीदते हैं तो वो जो मॉडल होता है वो 2020 का होता है, यानी कि एक साल पहले का होता है। उसकी बोलते हैं दोस्तों मैन्युफैक्चरिंग। जब भी आप लोग कार बुक कराते हो तो आप लोग हमेशा डीलर से कहो कि मुझे अगले साल की चाहिए, ठीक है। जैसे कि कई बार क्या होता है कि जिन्होंने कार 2020 में बुक करी है लेकिन उनको डिलीवर 2021 में होना है, मार्च के महीने में, जनवरी में, अप्रैल में, फरवरी में, क्योंकि देखिए अगर आप लोग बुक करते हो किसी कार की ज़्यादा डिमांड होती है तो फिर आप लोगों को उसकी बुकिंग जो आप लोगों को डिलीवरी मिलती है वो भी लेट में मिलती है। तो कई बार क्या होता है कि डीलर जो होते हैं वो आप लोगों को पुराना मॉडल चिपका देते हैं, यानी कि जो मैन्युफैक्चरिंग होती है जिस मंथ की, जिस ईयर की, वो मॉडल की होती है, ठीक है। आप लोगों की नई जो मॉडल है वो तो सेम रहेगी, उसमें कोई फीचर्स वगैरह में किसी भी तरह के चेंजेस नहीं होंगे, लेकिन जो आप लोगों को गाड़ी मिलेगी वो पुरानी मॉडल की मिलेगी, यानी कि पुरानी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट मिलेगी। तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा कि जब भी डीलरशिप पे आप लोग किसी भी डीलरशिप पे किसी भी शोरूम पे जाएं तो आप लोग उनसे बाकायदा बोलें कि आपको किस ईयर की मैन्युफैक्चरिंग की चाहिए, क्योंकि अगर आप लोग अभी बुक करते हो तो बहुत ज़्यादा मुश्किल है कि आप लोगों को December तक में कार मिल पाए, क्योंकि वो जनवरी में शिफ्ट हो जानी है अगर उस कार की ज़्यादा डिमांड है। तो आप लोग डीलर से ये बोल दो कि हमें 2021 की मैन्युफैक्चरिंग चाहिए या भी किसी भी साल के जब भी आप लोग बुक कर रहे हो, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि आप लोग जनवरी में बुक कर रहे हो और आप लोग 2022 की मैन्युफैक्चरिंग मांगो, ठीक है। आप लोग इस तरह से अंदाज़ा लगा सकते हो जो लोग November December में कारें खरीद रहे हैं। बाकी अगर हम लोग बात करते हैं तो ज़्यादातर कारें अगर शौकीन हैं आप, नहीं रहा जा रहा है आप लोगों से, और आप लोगों को लगता है कि रीसेल वैल्यू ज़्यादा मिल रही है, जैसे कि स्विफ्ट वगैरह हैं और जो भी मैंने आप लोगों को नाम गिनाए हैं, वो सब चीज़ें अगर आप लोगों को अच्छे discount पे मिल रही हैं तो आप लोग अगले साल का वेट मत कीजिए, अभी कार को बुक कर दीजिए, क्योंकि आप लोगों को अगले साल शिफ्ट हो जाते हैं तो वहाँ पे आप लोगों की जो कार की रीसेल वैल्यू होगी वो ज़्यादा इफेक्ट नहीं करेगी, ठीक है। बाकी आप लोगों के ऊपर है कि आप लोग 2021 की मैन्युफैक्चरिंग लेते हो या फिर 2020 की मैन्युफैक्चरिंग लेते हो। अब ये वीडियो आप लोग फ्यूचर में भी देख रहे हो तो उस हिसाब से अंदाज़ा लगा लेना कि मैं आप लोगों से क्या कहना चाहता हूँ। बाकी आप लोगों का पैसा है, आप लोग डिसाइड करो कि आप लोगों को क्या करना चाहिए। और साथ ही मैं आप लोगों को बता दूं एक बात और कि जो भी आप लोग नई कारें लोगे, ठीक है, जो भी नई कारें लॉन्च हो रही है, जैसे कि आई ट्वेंटी लॉन्च हो रही है, ठीक है, तो इनमें आप लोगों को ज़्यादा discount festive season में नहीं मिलेगा, वही discount मिलेगा, वही डिस्काउंटेबल होती हैं जो कि 2020 में पुरानी गाड़ियां मैन्युफैक्चर हो गई हैं, जल्दी से निकालना है यूनिट्स उनकी जो भी बुकिंग हुई है, इसलिए उन कारों पे आप लोगों को ज़्यादा डिस्काउंट्स मिलता है, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी और कुछ हेल्पफुल निकल करके आई होगी। दूसरों के साथ भी शेयर कीजिए जिससे कि उनको भी डिसीजन लेने में मदद मिल पाए कि आखिर में जब हम कार खरीद रहे हैं तो कहीं हम discount के चक्कर में अपना फ्यूचर लॉस तो नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो उनके साथ शेयर करेंगे तो उनकी हेल्प हो जाएगी। अगर चैनल पर नए हैं आप लोग तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कोई टॉपिक हो जिस पे आप लोग वीडियो चाहते हो तो नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आप लोगों के लिए वीडियो जरूर बनाऊंगा। हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।